हाई फ्रेंड वेल्कम टू गेम ओफ इनिंग जैसा कि आज मंडे हो चुका है और कुछी समय बाद हमें मंडे नाइट रॉक का शायद बैस्ट एपिसोड दिखे बैस्ट इस वज़े से कह रहा हूं क्योंकि यहां ब्रॉक लेस्नर वापसी करने वाले हैं और रॉंडर रोजी भी वापसी करने वाले हैं वहीं हो सकता है कि रोमन रेंज और ब्रॉक लेस्नर आमने सामने आएं तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मंडे नाइट रॉक के प्रिव्यू के बारे में तो बढ़ते हैं वीडियो इतरफ पर शुरू करते हैं वीडियो बैल वज़ा क इस अफते की मंडे नाइट रॉम में सस्पेंशन के बाद रॉंडा रोजी वापसी करेंगी वहीं अलिकसा ब्लिस और रॉंडा रोजी आमने सामने आ सकती हैं वहीं इन दौनों के बीच समर स्लेम में मैच भी फिक्स हो चुका है जैसा कि हमने पहले देखा था कि आ चुकी हैं लास्ट वीक हमने तो यही देखा था वहीं इस वीक के लिए फिन बेलर और कॉंस्टेबल बेरन कॉर्बिन के बीच मैच सेट हो चुका है वैसे इनके बीच हमें फ्यूड एक्स्ट्रीम रूल्स बीबी से पहली शुरू होती हुई दिखी थी वहीं इनके बी इनके बीच पुरानी फ्यूड फिर से आगे बढ़ती दिखेगी जो की फैंस के लिए काफी एकसाइटिमेंट वाली बात हो ब्रॉन इस्ट्रॉम एंड समर स्लेम से पहले ही कैविन ओवन्स को मसल कर उनकी हालत खराब करना चाहेंगे ताकि कैविन ओवन्स उनके खिलाफ समर स्लेम में डरके रहें वहीं Brock Lesnar वापसी कर रहे हैं और Roman Reigns को उनके खिलाफ Summer Slam PPV में मैच मिल चुका है तो सबको इंतजार है कि Brock Lesnar वापसी के बाद क्या कहेंगे और Greatest Royal Rumble के बाद से उनके उपर काफी आरोप लगे हैं उनका जवाब वो कैसे देते हैं आके ये सबसे बड़ा पॉइंट है लेशले इस टाइम WWE में बड़े प्लेयर के रूप में दिखाई दे रहे हैं और उनके लिए अभी कुछ नहीं दिख रहा है Summer Slam के लिए उम्मीद ऐसी है कि वो शायद Brock Lesnar और Roman Reigns के मैच में एड़ हो जाएं जो कि अच्छी बात नहीं होगी वो फ्रेंड वाकई इस वीक की रॉका एपिसोड काफी अच्छा हो सकता है क्योंकि Brock Lesnar, Ronda Rosy, Bronis Roman, Kevin Owens, Roman Reigns, Seth Rollins, Drew McIntyre इन सभी के बीच हमें कुछ ना कुछ होता हुआ जरूर दिखने माला है बिलाल इस वीडियो में इतना ही पसंदा है तो लाइक और शेयर करें हो इस तरह की इंटरेसिंग अपडेट्स के लिए चैनल के सब्सक्राइब बड़न पर DDT Superkick Market Channel सब्सक्राइब करें मगर प्यार से थैंक यू